9 अप्रेल से IPL 2021 की शुरुआत होने वाली है और पहला मुकाबला पांच बार की चैंपियन मुंबा इंडियन्स और विराट कोहली की कप्तानी वाली रॉयल चेलेंजियोज बैंगलोर के बीच होगा ऐसे में IPL 2021 का आगाज धमाकेदार अंदाज में होना तैं है लेकिन बात अगर RCB की करें तो टीम का ज्यादा तर दारोमदार दो खिलाडियों पर होता है और ये दोनों दोस्त कई सालों से RCB की सफलता के बहुत बड़े हिस्सदार रहे हैं नाम है विराट कोहली और ABD विलियर्स आने वाले सीजन के लिए ये दोनों खिलाडी अपनी तैयारियों का जोर आजमाने के लिए एक स्पीड टेस्ट करते दिखेंगे लेकिन आप सोच रहोंगे कि आखिर ऐसा क्यों आखिर क्यों IPL से पहले इन दोनों खिलाडियों को अपने दमखम को तॉलने की नौबत आ गई है तो इसके पीछे की वज़ा है ABD विलियर्स का वो चैलेंज जो उन्होंने सीधे सीधे अपने साथी और RCB के कप्तान विराट कोहली को दिया है ABD विलियर्स ने विराट कोहली को स्पीड से जुड़ा एक चैलेंज दिया है और वो चैलेंज हम बताएं उससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि आखिर इसकी शुरुआत कैसे हुई दरसल इसकी शुरुआत होई विराट कोहली के उस ट्वीट से जो उन्होंने इंगलेंड को वंडे सीरीज में हराने के ठीक बात किया था और जिस पर Mr.360 यानि की ABD विलियर्स ने रिपलाई करते हुए लिखा था कि आपके फॉर्म को सलाम कोहली मैं आने के लिए बैक पैक कर चुका हूं ABD विलियर्स के बैक पैक वाले क्वीट पर विराट कोहली ने लिखा उमीद करता हूँ आप अभी भी विक्टों के बीच दोर लगाने में तेज होंगे बस विराट कोहली का इतना सा कहना था और ABD विलियर्स ने उन्हें रेस लगाने का चैलेंज दे दिया एबी डिविलियर्स ने लिखा, रेस लगा कर देख लेंगे कौन तेज है IPL 2021 के लिए इस बार RCB के सूरत काफी बदल चुकी है इस बार पावर हिटर के तौर पर टीम में किवल विराट कोहलिया एबी डिविलियर्स ही नहीं बलगी ग्लेन मैक्सवल भी होंगे जिनें RCB ने IPL 2021 के आॉक्षन में खुद से जोड़ा है बहराल इस साल RCB की किस्मत पल्टिक या नहीं ये तो हम नहीं कह सकते लेकिन इन दोनों खिलाडियों के बीच होने वाली इस रेस में मज़ाद दर्शकों को जरूर आने वाला है परहाल कैसे लगी आपको हमारी ये खबर हमें कॉमेंट सेक्शन ने जरूर बताएं साथी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा डिजिटल प्लाटफॉर्म TV9 भारतवर्श आफिट थे सबहिट